वीडियो में मैं आपको उन सात संकेतों के बारे में बताऊँगा, जिन सात संकेतों से आप ये समझ सकते हैं कि कोई देवी शक्ति आपकी रक्षा ज़रूर कर रही है। साथ ही आपको बताऊँगा कि कैसे आप ये जान सकते हैं कि कौन सी है वो देवी शक्ति जो आपकी रक्षा कर रही है। आपको वो देवी शक्ति स्वयं बताएगी, स्वयं दर्शन देगी कि वो कौन है, वो आपकी रक्षा क्यों कर रही है, आखिर आपका उस शक्ति से क्या संबंध है, कैसे उसे जागृत आपने किया है या कर सकते हैं, कैसे आप उसे बात कर सकते हैं, ये सभी जानकारियाँ आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। इसलिए वीडियो को ध्यान से सुनना और बारीकी से सुनना। देखिए, कई बार ऐसा होता है कि आप जा रहे होते हैं, कहीं पर आप जा रहे होते हैं और जाते जाते एकदम आपका एक एक्सीडेंट होता है और आप बाल बाल बचते हैं और आप हाथ जोड़ते हैं कि भगवान आपने मुझे बचा लिया। कार या गाड़ी वो बहुत बुरी तरीके से डैमेज हो गई, पर आपको कुछ नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं कोई देवी शक्ति है जो आपके साथ है और आपकी रक्षा कर रही है। कई बार आपने ऐसा देखा होगा कि आपकी नौकरी पर बन आती है, किसी न किसी कारण से आप टारगेट पूरा नहीं कर पा रहे, कुछ भी कारण हो सकता है और आपकी नौकरी से निकलने की नौबत आ जाती है। जब आप भगवान से प्रार्थना करते हैं तो आप एक लंबी सांस लेते हैं जब आपकी नौकरी छूटती नहीं है, क्योंकि नौकरी अगर छूट जाए तो आप बिल्कुल जीरो पे आ जाओगे, घर परिवार टेंशन बढ़ जाती है। पर कहीं ना कहीं कोई तो ऐसी शक्ति है जो हर पल आपकी सहायता कर रही है, जो आपके हर रूप में आपके साथ है और आपकी हर परेशानी को दूर कर रही है। कई बार आपने ऐसा देखा होगा कि कोई जो बच्चा होता है वो सातवें महीने में होता है। जैसे अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरा जो लड़का है वो सातवें महीने में हो गया था और उसके पीछे सबसे बड़ा जो कारण था वो ये था कि उसके शरीर में, जैसे महिलाओं के शरीर में जैसे बच्चेदानी कमज़ोर होती है, तो उस वजह से क्या होता है, ऑपरेशन करना पड़ा था और जिस वजह से सातवें महीने में मेरा जो लड़का है वो हुआ था। पर बाबा भोलेनाथ का मैं बहुत ही ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। मेरे पिताजी महाराज बहुत ही कृपा करने वाले हैं, बहुत दयालु हैं और मुझ जैसे अज्ञानी मूर्ख जैसे जो मूर्ख बच्चे पर भी अपनी दिव्य दृष्टि, अपनी दया दृष्टि रखते हैं और मेरा जो बच्चा है वो ठीक ठाक मेरी गोद में आ गया था। सातवें महीने में हुआ था। डॉक्टर ने ये बोल दिया था कि ये नहीं बचेगा, क्योंकि जब वो हुआ था तो डॉक्टर ने बोला कि ठीक ठाक है, पर उसके अगले दिन ही उसको पीलिया हो गया था। डॉक्टर ने बोला था कि दो घंटे के अंदर अगर आप कहीं से ले जा सकते हो तो ले जाइए। उन्होंने बोला था रोहतक के लिए, गुड़गांव में जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है ना, वो शायद दस सेक्टर में है, वो पहले बस स्टैंड के पास था, तो दस सेक्टर में वहाँ पर एडमिट थी मेरी वाइफ जो थी, और वहाँ पर मेरा लड़का हुआ था। तो पीलिया लड़के को हो गया था। उस समय पर उसको झाड़ा लगवाया था, पीलिया का जो झाड़ा लगता है पता हो आपको। फिर दो घंटे के अंदर डॉक्टर ने बोला था कि अगर इसका इलाज हो गया तो ये बच जाएगा, वरना नहीं बच पाएगा।
हमने जैसे तैसे नारायणा हॉस्पिटल है गुड़गांव में, वहाँ पे इलाज करवाया था पुलिस लाइन के पास। तो वहाँ पर मेरा बच्चा जो ठीक ठाक रहता और मैं बाबा भोलेनाथ की बहुत कृपा मानता हूँ कि उन्होंने ही ये सब किया है, उन्हीं की इच्छा से मेरा बच्चा जो है वो आज मेरी गोद में है। तो ये सब क्या होता है, ये शक्तियाँ होती हैं कि कोई ना कोई दैवीय शक्ति तो है जो आपका साथ दे रही है। इस वीडियो के देखिए, जो वीडियो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, इसमें एक बच्चे को जो है एक बैल ने मार दिया था। वो झूला पे झूल रहा था और बैल ने सींग मारे, उसके बाद जो गाय थी उसने सींग मारे। पर कहीं ना कहीं इस वीडियो से ये पता चलता है कि कोई दैवीय शक्ति आपके साथ है, क्योंकि ये एक हमारे सब्सक्राइबर ने हमें वीडियो भेजी थी और उस बच्ची ने बोला था कि गुरुजी मेरे साथ बहुत ही विचित्र घटना घटित हुई जब मैं हनुमान चालीसा का पाठ कर रही थी। उस समय मेरा बच्चा जो है वो झूल रहा था और हनुमान जी की ही कृपा है कि वो बच गया, उसको खरोंच तक नहीं आई। तो ये आपको बताते हैं, ये संकेत आपको बताते हैं कहीं ना कहीं कोई तो है दिव्य शक्ति जो आपके साथ है और आपके हर पल आपकी सहायता कर रही है। कई बार कोई नकारात्मक शक्ति आपको घेर लेती है, वो नकारात्मक शक्ति किसी न किसी रूप में आपको पीड़ित करना चाहती है और आप वहाँ से बच निकलते हैं। क्यों बच निकलते हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं किसी भी किसी दिव्य शक्ति की कृपा आपके ऊपर है। शक्तियाँ जो हैं वो अदृश्य रूप से आपके साथ रहती हैं, हर पल आपके साथ रहती हैं और ये जो शक्तियाँ हैं ये आपके हर पग पर सहायता करती हैं। अब ये कौन सी शक्तियाँ हैं, ये कैसे आप पहचान सकते हैं? कौन सी ऐसी शक्तियाँ हैं जो आपकी रक्षा कर रही हैं? अदृश्य शक्तियाँ कौन सी हैं वो? तो देखिए, जो शक्तियाँ होती हैं या तो वो आपके पिछले जन्म की शक्तियाँ होती हैं जो पिछले जन्म में आपके साथ थी, जिनकी आपने उपासना की, जिसने इनकी आपने सेवा की, ये शक्तियाँ हर जन्म में आपके साथ रहती हैं और आपका साथ कभी नहीं छोड़ती। और ये जो शक्तियाँ हैं, ये पिछले जन्म की शक्तियाँ हर पल आपकी सहायता करती हैं। या फिर इस जन्म की कोई शक्ति है, वो शक्ति आपके पितृ की शक्ति हो सकती है, वो शक्ति आपके कुलदेवी कुलदेवता की शक्ति हो सकती है, वो शक्ति आपके इष्ट की कोई शक्ति हो सकती है जो आपके हर पल साथ है। अगर आप अपने माता-पिता की सेवा करते हैं, अगर आप अपने माता-पिता की सेवा करते हैं और आपकी रक्षा होती है, तो समझ लेना कहीं ना कहीं कोई पितृ हैं आपके, आपके घर के कोई पितृ देवता हैं जो आपकी सहायता करते हैं। क्योंकि पितृ जो हैं वो प्रसन्न होते हैं जब आप अपने बड़े बुजुर्गों की सेवा करते हैं, उनका मान सम्मान करते हैं। अगर आपके कुलदेवी, अगर आपके कुलदेवी का पता करना है कि आपके कुलदेवी आपकी सहायता कर रहे हैं कि नहीं, अगर आप उनके स्थान पर जाते हैं, उनका भोग प्रसाद देते हैं और आप तब आपकी रक्षा होती है, तो आपकी कुलदेवी ही हैं जो आपकी रक्षा कर रही हैं। अगर आप रोज पूजा करते हैं अपने इष्ट देव की, अगर आपकी रक्षा होती है तो आपके इष्ट देव हैं जो आपकी रक्षा कर रहे हैं। अब एक ऐसा तरीका आपको बता रहा हूं जिसमें सटीक आपको पता चलेगा कि कौन सी ऐसी शक्ति है जो हमारी रक्षा कर रही है। वो शक्ति आपको दर्शन भी देगी, बाकायदा दर्शन देगी, बात करेगी, बताएगी आपको, और आप ये समझ भी सकते हैं। कई बार ये शक्तियां जो हैं ये अलग-अलग संकेतों में आपको बताती हैं।
तो स्वप्न में आपको ये शक्तियाँ बताएँगी, सौ परसेंट बताएँगी। इस उपाय को करेंगे तो आप, ये मात्र एक दो मिनट का उपाय है और रात को ये आपको सोने से पहले ये उपाय करना है। क्या करना है? सबसे पहले आपको एक सुपारी लेनी है, पूजा वाली सुपारी। ग्यारह रुपये आपको लेने हैं, दो लौंग लेनी है, दो इलायची लेनी है आपको और तिलक लेना है आपको। तिलक नहीं होता है जो हम लगाते हैं, हनुमान जी वाला जो तिलक लेना है वो लेना है आपको। तो आपको शाम की पूजा, जब आप शाम की पूजा करते हैं, अगर आप नहीं भी करते तो आपको क्या करना है, एक तिलक लेना है और एक कपड़ा लेना है छोटा सा, सफ़ेद कपड़ा जो यूज़ ना किया गया हो ऐसा कपड़ा आपको सफ़ेद लेना है। अब आपको क्या करना है, अपने मंदिर में वो छोटा सा कपड़ा लेना है, एक हथेली के बराबर का कपड़ा आपने ले लिया, उसमें आपको सुपारी रखनी है। स्वास्तिक बनाना है। सबसे पहले स्वास्तिक बनाएंगे, वो जो सिंदूर आपने लिया है उस सिंदूर में आपको घी मिलाना है, सब देसी घी, और उससे स्वास्तिक बनाना है। स्वास्तिक के बीच में आपको रखनी है वो सुपारी। सुपारी को तिलक कीजिए। तिलक करने के बाद ग्यारह रुपये, दो लौंग, दो इलायची आप उस सुपारी के पास रख दीजिए। रख देने के बाद आप धूप दिखाइए उस सुपारी को और दीपक दिखाइए और हाथ जोड़कर विनती कीजिए कि हे प्रभु, हे जो भी आप हो, जो मेरे साथ जो शक्ति है, जो शक्ति मेरे साथ दे रही है, जो हर पल मेरे साथ है, जो हर पल मेरी सहायता करती है, मैं आपका आवाहन करता हूं या फिर करती हूं। इस प्रकार से आपको बोलना है। आपके साथ यानी मेरे साथ जो भी शक्ति है, मैं आपका आवाहन करता हूं। आप मुझे आज रात स्वप्न में दर्शन दीजिए और बताइए कि आप मेरे साथ हैं, आप मेरे हल पर साथ हैं। ये उपाय वो भी कर सकते हैं जिनके साथ ये हो रहा है। ये उपाय वो भी कर सकते हैं जो रोज पूजा पाठ करते हैं ना, रोज जो रोज पूजा पाठ करते हैं और उनको ये पता करना है कि हमारे साथ आखिर कौन सी ऐसी शक्ति है, हम कैसे पता कर सकते हैं, तो वो भी इस उपाय से पता कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, वो सफ़ेद जो कपड़ा है ना, उसकी एक पोटली सी बना ली, छोटी सी, उसको बांध देना है। लाल जो धागा आता है ना सिलाई वाला, उससे बांध देना है आपको। बांधने के बाद जब आप सोएंगे तो अपने तकिए के नीचे रख के उसको सोना है और सेम प्रार्थना करनी है कि हे जो भी मेरे साथ जो शक्ति है वो शक्ति मुझे संकेत दे, रात को दर्शन दे। तो आप यकीन मानना उसी रात आपको दर्शन होंगे, वो शक्ति आपको आभास कराएगी, वो शक्ति आपको बताएगी, संकेत देगी बाकायदा कि वो आपके साथ है। हालांकि ये बात एक अलग है, उनके शक्तियों के संकेत देने के तरीके कुछ अलग होते हैं, वो मैंने कई वीडियो डाल रखी है चैनल पे, आप वो वीडियो देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि शक्तियाँ कैसे आपको दर्शन देती हैं, कैसे संकेत देती हैं, ताकि आपको समझ में आए। बाकी मुझे आशा है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। पहली बार चैनल पे हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए बेल आइकन को दबाइए ताकि जो भी जानकारी हम डालें वो सबसे पहले मिले। इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, क्योंकि ज्ञान को जितना बढ़ाया जाए, जितना फैलाया जाए, उसका पुण्य उतना मिलता है।
बाबा भोलेनाथ आप सब पर कृपा करें, आपकी झोली भरें। जितने भी लोग इस ऑडियो को सुन रहे हैं उन सब के घर में खुशहाली लेके आए, तमाम संकटों का नाश करे और उनके घर में बाबा भोलेनाथ विराजमान हो। हम मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।